तो तीस हज़ार में एक नया स्मार्टफ़ोन लेने की सोच रहे हो तो यार रुक जाओ, क्योंकि नथिंग फ़ोन 2A आ रहा है। देखो इसकी सारी लीक, सारी र्यूमर, सारी चीज़ें आपको बताने वाला हूँ एंड प्राइस के बारे में भी बात करेंगे, बट उससे पहले सब्सक्राइब कर दो अच्छे बच्चे बन के। तो देखो ये भी जो न्यू नथिंग फ़ोन आ रहा है ना, ये भी दो दो कैमरास लेकर आएगा बैक साइड पे। देखो नथिंग फ़ोन वन पे दो थे, नथिंग फ़ोन टू पे दो थे, तो नथिंग टू ए जो है वो टू का छोटा भाई है ना। भाई बोलूं कि बच्चा बोलूं, कॉमेंट्स में बताना। तो ये जो बच्चा है ना, तो ये भी दो ही कैमरास लेकर आ रहा है। एक पचास मेगापिक्सल का मेन कैमरा होगा और एक पचास मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड कैमरा होगा। और नथिंग ने पहले ही बोल दिया था हम कोई फालतू कैमरा देंगे ही नहीं। वैसे तो टेलीफोटो का यहाँ पे ट्रेंड चल रहा है भाई, तुम वो ले आते और भी मजा आता। ओएस देखने को मिल जाएगा मेन कैमरा के साथ, यानी कि रात को आप बढ़िया वाली फोटोज खींच पाओगे। और मैं आपको बता दूँ 16 मेगापिक्सल या फिर 32 मेगापिक्सल की सेल्फी कैमरा हो सकता है। इस बार जो मेजर चेंज आपको देखने को मिलेगा, नथिंग अपने डिजाइन को चेंज कर रहा है। वैसे मैं आपको याद दिला दूँ, नथिंग जो है वो एप्पल के नक्शे कदम पे चलता है। एप्पल ने अपने मेन आईफोन्स का डिजाइन जो है वो बहुत सिमिलर सा रखा हुआ है, बट एस ई सीरीज को अलग रखता है। एप्पल की एस ई यानी कि सस्ती वाली सीरीज, यार चालीस हजार में एप्पल सस्ता है बताओ। तो वैसे ही नथिंग वाले अपने इस ए सीरीज के अंदर अलग डिजाइन रखेंगे। बट ये ऐसा क्यों लग रहा है जैसे उल्लू की दो आँखें लगा दी हो? आपका इस डिजाइन के बारे में क्या कहना है मुझे कमेंट्स में बताना। बट हाँ, सबसे ज्यादा क्वेश्चन क्या आ रहा था, ग्लिफ लाइटिंग जा रही है कि वापस आ रही है? भाई टेंशन मत लो, ग्लिफ लाइटिंग कहीं नहीं जा रही। तो वो जो आप दिवाली मनाते थे ना लाइटिंग के साथ, वो आप मना पाओगे। बहुत से लोग होंगे जिन्होंने नथिंग फोन खरीदा ही नहीं क्योंकि उसका प्राइस ज्यादा रहता है, तो इस बार प्राइस थोड़ा कम आ रहा है। तो इन दिवाली लाइटिंग को एंजॉय करना चाहते हो तो वो आएँगी, बट इस बार प्लेसमेंट थोड़ी सी डिफरेंट होगी। बट you know इसके अंदर वो वाला प्रोसेसर होने वाला है जिसने बहुत ज्यादा गालियाँ पड़वाई है मेरे को, क्योंकि Redmi Note 13 Pro Plus के अंदर वही वाला प्रोसेसर है और इसकी मैंने थोड़ी सी तारीफ करती थी और लोगों ने बोला इस प्राइस के ऊपर ये प्रोसेसर आ रहा है और तुम तारीफ कर रहे हो। तो अब बताओ मुझे, नथिंग फ़ोन 2A जो है वो बताया जा रहा है कि थर्टी थाउजेंड के प्राइस टैग के ऊपर आने वाला है और ये भी MediaTek Dimensity 7200 Ultra के साथ आ रहा है। तो अब तुम मुझे कमेंट्स में बताओ, तारीफ करनी चाहिए कि गालियाँ देनी चाहिए? नो डाउट प्रोसेसर बहुत तगड़ा है, इसके ऊपर गेमिंग भी अच्छी हो जाती है, बट ये प्रोसेसर हमें काफी कम प्राइस पे भी मिल जाता है। इस फोन में डुअल स्पीकर्स देखने को मिल जाएँगे, यानी कि डिस्प्ले अच्छी है, डुअल स्पीकर्स है, तो भाई वीडियोस देखने का मजा तो आ ही जाएगा। और साथ ही में इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर भी है। अब इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर का मतलब ये हो जाता है कि एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल रही है, बट एप्पल को हर जगह थोड़ी फॉलो कर लेना है। यहाँ पे 120 हर्ट्ज की डिस्प्ले देखने को मिल रही है। शायद 5000 mAh की बैटरी हो सकती है, बट अभी तक इतनी बड़ी बैटरी दी नहीं है नथिंग ने, तो यहाँ पर आप एक्सपेक्ट कर सकते हो कि 4500 mAh की बैटरी देखने को मिल जाए नथिंग फ़ोन वन की तरह। बट अगर 5000 mAh आ रही है तो नथिंग वाले बहुत अच्छे से ऑप्टिमाइज करते हैं और चार्जिंग काफी लंबी चलती है, तो 5000 दे देंगे तो बहुत ज्यादा अच्छी हो जाएगी। यार एप्पल को कहीं कहीं तो फॉलो करना ही है ना, चार्जर नहीं देंगे, बट 45 वॉट का चार्जिंग का सपोर्ट तो मिल जाएगा। नथिंग आएगा अपने नथिंग ओएस के साथ, एंड्रॉइड 14 के साथ आउट ऑफ द बॉक्स और तीन अपडेट्स लेकर आएगा। यहाँ पर एक चीज ये है कि नथिंग के फैंस जो है ना वो इसके सॉफ्टवेयर के कारण बहुत ज्यादा प्रेरित है। तो भाई आपका क्या ये फेवरेट है, मुझे बताना कमेंट्स में।
मेरे को तो बड़ा डल सा लगता है ब्लैक एंड व्हाइट सा फ़ोन बन जाता है। ये मेरा ओपिनियन है, मुझे ब्लैक एंड व्हाइट नहीं पसंद। मेरे को वन यूआई जैसे कलरफुल से यहाँ पे यूआई पसंद आते हैं। तो चलो बताओ कमेंट सेक्शन के अंदर तीस हज़ार में ये आपको फ़ोन कैसा लगा? मुझे तो यार थोड़ा सा ओवर प्राइस लग रहा है बट हाँ नथिंग के फैंस को I don't think so फ़र्क पड़ने वाला है। कमेंट्स में गालियाँ कम ही आएँगी क्योंकि नथिंग की एक अलग ही फ़ैन बेस बन गई है। और वीडियो पसंद आ गई हो तो लाइक करके जाना। मैं मिलता हूँ। Bye bye.